हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक बहुती सुंदर और बहुती आसान डबल जाली केबल डिजैन लेकर आई हूँ आज मैं आपको डिजैन बनाना सिखाऊंगे कि ये डिजैन कैसे बनाया गया है प्रेंट्स इस डिजाइन को न्यू बिगनर्स भी आसाने से बना सकती हैं इस डिजाइन को आप बच्चों के स्वेटर, लेडी स्वेटर, कार्डिगन, जैकेट, शोल, स्टोल, मफलर, बेबी ब्लैंकेट किसी भी प्रोजेक्ट पर अपलाई कर सकती हैं इन सभी प्रोजेक्ट पर ये डिजैन बहुत ही सुन्दर लगता है इस डिजैन को बनाने के लिए आपको चार के मल्टीपल फंदे लेकर दो फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे तो ये डिजैन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एड़िस्ट हो जाएगा चार के मल्टीपल देखिए आप इसमें चार फंदे गिन लिजिए फिर से चार फिर से चार फिर से चार इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके दो फंदे होने चाहिए ये डिजैन सीधी साइड से शुरू होता है और सिर्फ दो ही सलाईयों में कम्प्लीट हो जाता है तो चलिए देखते हैं कि ये डिजैन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंट्स जो डिजैन की पहली सलाई मैंने यहां से बनाई वही मैं आपको यहां से बता रही हूँ। तो यहां पर मैंने लिये हैं 26 फंदे, 4 के मल्टीपल करके और 2 फंदे एक्स्ट्रा। डिजैन की ये पहली सलाई है और सीधी साइड है तो ध्यान दीजिएगा, ये डिजैन बनाने में बहुत ही आसान है और इस डिजैन को बनाने के लिए सलाई आप अपनी ओन के अनुसार ले लिजिएगा, तो पहला फंदा इसका एस्टीच है, इसे उतारिये या उल्टा बना जिससे इसकी ये किनारी मुड़ती नहीं है, एस्टीच के बाद यहां से हमारा डिजैन शुरू हो जाएगा, तो देखिए धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो, अब धागे को देखिए अपनी तरफ लेकर आएंगे, एक फंदे को ऐसे पलट देंगे बैक साइड से दो फंदे में स्लाई डालेंगे, धागा अपनी तरफ है और दो का एक फंदा ऐसे बना देंगे, जब हम धागा अपनी तरफ करके दो फंदे का एक फंदा बनाते हैं, तो जाली से फंदा वापस बढ़ जाता है, एस्टीच के बाद ये हमने चार फंदे का डिजाइन बनाया इसी को बार-बार रिपिट करते जाएंगे तो फिर से देखिए दो फंदे सीधे एक और ये दो धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे एक फंदे को ऐसे पलटके और सीधा कर देंगे फिर बैक साइड से दो फंदे में स्लाइड आल लेंगे ये बिल्कुल स्टार्टिंग जो यहां से होती है वही स्लाइम आपको यहां से बता रहे हैं धागा अपनी तरफ करके फिर दो फंदे में बैक साइड से स्लाइड आलेंगे और दो का एक बना देंगे फिर से सीड जैन को रिपीट करेंगे दो फंदे सीधे एक और ये दो धागे को अपनी तरफ करेंगे एक फंदे को पलट के ऐसे सीधा कर देंगे फिर बैक साइड से दो फंदे में स्लाइड डालेंगे धागा अपनी तरफ और दो का एक बना देंगे तो जो फंदा कम किया वो जाली से बढ़ा दिया फिर से डिजैन को रिपिट करेंगे दो फंदे सीधे अब धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे एक फंदे को पलटके ऐसे सीधा करेंगे बैक साइड से दो फंदे में ऐसे सलाई डाल देंगे और दो का दिखिए ऐसे एक फंदा बना देंगे फिर से सीड़ी जैन को रिपेट करेंगे दो फंदे सीधे एक और ये दो अब फिर से धागा अपनी तरफ ले कराएंगे एक फंदे को ऐसे पलट के सीधा करना है फिर बैक साइड से दो फंदे में स्लाइड डालेंगे धागा अपनी तरफ है और दो का हम एक फंदा बनाएंगे फिर से दो फंदे सीधे एक और ये दो धागा अपनी तरफ करेंगे और ये देखिए इस एक फंदे को हम ऐसे पलट देंगे बैक साइड से दो फंदे में स्लै डालेंगे और दो का एक फंदा ऐसे बना देंगे आपके जितने भी फंदे हों आप यही चार चार फंदे का डिजैन इसमें बार बार रिपिट करते जाए तो लास्ट में आपका एक ही फंदा बचेगा धागा अपनी तरफ करके एस्टीच को आप उल्टा बुन लिजिए जिसे किनारी इसकी बिल्कुल सीधी रहेगे तो पहली सलाई डिजैन की कम्प्लेट हो गई अब आज ये इसकी दूसरी सलाई और उल्टी साइट ये डिजैन सीधी और उल्टी दोनों ही सलाईों पर बनता है सिरफ दो सलाईों का ही ये डिजैन होता है तो अब देखिए कैसे करेंगे सलाई हमें उल्टी ही बनानी है लेकिन ध्यान से देखिए पहला फंदा ऐस्टीच है इसे हम इस तरह से उल्टा बुन लेंगे अब यहां से हमारा डिजैन शुरू हो जाएगा तो दो फंदे उल्टे देखिए एक और ये दो अब इस तरह से लपेट का एक जाली बनाएंगे और दो फंदे का इस तरह से एक फंदा उल्टा बुन देंगे जो हमने यहां पर दो का एक किया उसके लिए लपेट कर जाली बना दे तो यही चार फंदे का डिजैन बार बार रिपेट करते जाएंगे तो ध्यान से देखिए दो फंदे उल्टे एक और ये दो फिर इस तरह से लपेट कर एक जाली बनाएंगे और दो फंदे का एक फंदा ऐसे बना देंगे फिर से डिजाइन को रिपीट करना है दो फंदे हम इस तरह से बुन लेंगे फिर सलाई के उपर लपेट कर एक जाली बना देंगे और इन दो फंदे का यहाँ पर एक फंदा ऐसे बना देंगे फिर से डिजाइन को repeat करना है दिखिए एक और ये दो फंदे हमने बनाए इस तरह से सलाई के उपर धागा लपेट देंगे तो जाली बन गई और इन दो फंदे का एक फंदा बना देंगे फिर से आपने दो फंदे बुन लेने हैं यहां आप स्टार्टिंग से ध्यान रखिएगा कि ये स्टार्टिंग वाले दो फंदे बुनने के बाद लपेट कर जाली बनाएए फिर दो का एक कीजियें तो आपका डिजाइन बिल्कुल सही एड़जेस्ट होता चला जाएगा तो ये दो फंदे बुनने के बाद इस तरह से लपेट कर एक जाली बनाएंगे फिर दो फंदे एक साथ लेंगे और दो का एक बना देंगे फिर से दो फंदे हम देखिए एक और ये दो बनाएंगे लपेट कर एक जाली डाल देंगे और ये वाले दो फंदे एक साथ और दो का एक कर देंगे तो दो का एक करने से फंदा कम होता है तो पहले जाली से बढ़ा दिया जाता है और लास्ट का फंदा है इसे हम ऐसे उल्टा ही बुन देंगे तो दो ही सलायों में ये डिजैन ओवर हो जाता है इन ही दो दो सलायों को आप बार बार रिपीट करते जा आजाएगा तो फ्रेंड्स अगर आपको ये डिजैन पसंद आया हो मेरा बताने का तरीखा पसंद आया हो तो प्लेज आप इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने सभी प्रेंड्स ग्रूप में शेयर कीजिए चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब् मासे वल्म.न मासे बतान परेंड्स अ доллар को सब्सक्राइब ये अ, ये लिए टकीजिये उन्सिंजाने सव cognitive आपका दे खाले सइटीयोंगर ये हैं ये प्रेंड्स ग्रूंने सब्सक्राइब गया हो था हैं जाजड्स भक्कार फालें जार आझ सब्सक्राइब इस आ irrelevant, नहीं